नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 13 सितंबर 2023 के एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर बात होने वाली? तो एडिटोरियल में तीन आर्टिकल्स हैं दोस्तों। एक तो ये जो constitution bench of supreme court ने section 6A of the Delhi special police establishment act को रेट्रोस्पेक्टिवली रेट्रोस्पेक्टिवली नलीफाई कर दिया। इसके ऊपर आज मैंने एक शॉर्ट भी अपलोड किया है। 2014 में सुब्रमण्यम स्वामी केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई हायर लेवल के केंद्र की सरकार के ऑफिशियल्स को प्रोसिक्यूट करने के लिए joint secretary and above corruption का केस चलाने के लिए केंद्र की सरकार की प्रायर परमिशन की जरूरत नहीं है। लेकिन 2014 से पहले 2003 से 2014 के बीच में ये जो आर्टिकल 20 क्लॉज एक का हवाला देख के उस समय के गवर्नमेंट सर्वेंट्स जिनके ऊपर करप्शन केस चला था वो जो बच रहे थे उनको बचने का हिसाब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने खत्म कर दिया। तो इसके बारे में बात करेंगे। फिर भाई यहाँ पे ओवरऑल एक राज्य के अंदर सरकार बदलती है और सरकार बदलने के बाद जो नई सरकार है वो पुरानी सरकार के ऊपर करप्शन के केसेस इंस्टिगेट कर देती है। ऐसा कुछ आंध्र प्रदेश में देखने को मिल रहा है जहां पे लड़ाई चल रही है तेलुगु देशम पार्टी और वाईएसआर युवजना श्रमिका कांग्रेस पार्टी के बीच में। तो ये क्या मुद्दा चल रहा है, चंद्रबाबू नायडू के अगेंस्ट कुछ अरेस्ट वारंट से निकला हुआ है, ये सब क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद द रोग चैनल, ये हरामी नाला की बात हो रही है। एक्चुअली में जो बॉर्डर ऑब्जर्वेशन पोस्ट है ना, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की, India Pakistan border, Sir Creek area, Kutch Gujarat, वहां की बात हो रही है, ठीक है ना। बीओपी 1170 भी बोला जाता है और उसके आसपास के इलाके में कौन कौन सा बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया ओवरऑल अच्छी सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए, इससे रिलेटेड आर्टिकल है, इसको देखेंगे। उसके बाद करंट अफेयर से रिलेटेड आर्टिकल है climate phenomena and food security. इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए जा रहे हैं किस प्रकार से वेदर फिनोमिना ओवरऑल इंडिया के अंदर क्लाइमेट को इंपैक्ट करते हैं, एग्रीकल्चर को इंपैक्ट करते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, एल नीनो, इन सब की बात करेंगे। फिर जी सेवन ने जी ट्वेंटी को बचा लिया, ऐसा जर्मन एनवॉय ने बोला। At the same point of time Ukraine का स्टांस कि हाँ भाई जी ट्वेंटी के समय पे दुनिया यूक्रेन वॉर को भूल गई, यूक्रेन की अगेंस्ट जो रशिया द्वारा की गई बारबरिटी है इसको भूल गई। तो इन सब चीजों को लेकर जर्मन एनवॉय ने क्या यहाँ पे बोला, इसके बारे में बात करेंगे। रशियन कंपनीज अब इंडिया को फर्टिलाइजर सप्लाईज के लिए डिस्काउंट नहीं दे रही, चूंकि इंटरनेशनल मार्केट में फर्टिलाइजर के दाम बढ़ गए हैं तो ये कंपनीज डिस्काउंट नहीं दे रही हैं। तो ये न्यूज़ है। देखिए आज ज़्यादा न्यूज़ेस थी नहीं, काम भर की जितनी भी न्यूज़ है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लेक्चर की पीडीएफ दोस्तों आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। चलिए पहली न्यूज़, जैसा कि मैंने आपको बताया section six A of the Delhi special police establishment act, ये 2003 में इंट्रोड्यूस हुआ था Delhi special police establishment act में, ठीक है ना। इससे पहले क्या था, एक सिंगल डायरेक्टिव एग्जिस्ट करता था, केंद्र का सिंगल डायरेक्टिव। ये क्या था, a set of instructions to the CBI on the modalities of holding an inquiry. मतलब सीबीआई कौन से गवर्नमेंट सर्वेंट के अगेंस्ट किस प्रकार से इंक्वायरी करेगी, इस बात को लेकर एक सिंगल डायरेक्टिव एग्जिस्ट करता था।
तो मतलब उस समय पे भी सीबीआई के द्वारा अगर किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की इन्वेस्टिगेशन करनी है तो ओवरऑल आपको केंद्र की सरकार से एक प्रकार की परमिशन या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ेगा। 1997 में विनीत नारायण केस में सुप्रीम कोर्ट ने, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लो। तो विनीत नारायण केस 1999 में सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया इस डायरेक्टिव को और बोला कि स्टैट्यूटरी इन्वेस्टिगेशन को एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्ट्रक्शन के आधार पर नहीं रोका जा सकता। ऑब्वियसली बात है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है वो उन ताकतों के तहत कर रहा है जो उसको Delhi special police establishment act के अंदर मिली हुई है, या फिर कह लीजिए सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के अंदर मिली हुई है। तो ऐसे केस में स्टैट्यूटरी एक्ट के थ्रू जो आपको ताकत दी गई है उसकी इंक्वायरी को आप एक एडमिनिस्ट्रेटिव की इंस्ट्रक्शन के बेसिस पे नहीं रोक सकते। तो ये बात यहाँ पे बोली गई। तो ओवरऑल 1997 के ही इस विनीत नारायण केस में सुप्रीम कोर्ट ने ताकत खत्म कर दी ओवरऑल केंद्र की सरकार की, और यहाँ पे केंद्र की सरकार के अगेंस्ट इंक्वायरी वगैरह शुरू हुई। उसके बाद अगर आप देखो तो एक सेक्शन सिक्स ए लेके आया गया 2003 में Delhi special police establishment act के अंदर, जहाँ पे ये बोला गया कि केंद्र की सरकार की जेएस लेवल के एम्प्लॉय के ऊपर ज्वाइंट सेक्रेटरी एंड अबव के अगेंस्ट अगर आपको इन्वेस्टिगेशन शुरू करनी है ना, तो भैया केंद्र की सरकार का अप्रूवल लगेगा। अब ये प्रोटेक्शन 2003 से लेके 2014 तक एग्जिस्टेंट थी। 2014 में आता है सुब्रमण्यम स्वामी केस, और सुब्रमण्यम स्वामी केस में स्ट्रक डाउन कर दिया जाता है रिक्वायरमेंट को गवर्नमेंट प्रायर अप्रूवल की, मतलब CBI JS and above level के एम्प्लॉयज की भी इन्वेस्टिगेशन कर सकता है बिना गवर्नमेंट से पूछे। कौन से बेसिस पे बोला सुप्रीम कोर्ट ने? तो भाई सिंपल बात है, देखिए अगर आप निचले down the line government servants के अगेंस्ट ओवरऑल इंक्वायरी कर सकते हो सीबीआई के द्वारा प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के अंदर, तो भैया हायर एम्प्लॉयज के अगेंस्ट क्या प्रॉब्लम है? तो मान लीजिए कि अगर एक पुलिस डिपार्टमेंट में एक इंस्पेक्टर है, अच्छा पुलिस डिपार्टमेंट का एग्जांपल मैं यहाँ पे नहीं दूँगा क्योंकि पुलिस डिपार्टमेंट केंद्र राज्य की सरकार के अंदर आता है, मैं केंद्र की सरकार के डिपार्टमेंट की बात करता हूँ। मान लीजिए आप इनकम टैक्स में इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हैं या इनकम टैक्स ऑफिसर हैं, ठीक है ना, और आपके ऊपर फिर assistant commissioner of income tax, deputy commissioner of income tax, joint commissioner of income tax, additional commissioner of income tax, commissioner of income tax. तो अब एक तरफ नीचे के इंस्पेक्टर और आईटीओ के अगेंस्ट सीबीआई इंक्वायरी कर सकती है, दूसरी तरफ ज्वाइंट कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर की इंक्वायरी नहीं कर सकती। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये मिसमैच, ये डिस्क्रिमिनेशन सही नहीं है, सीबीआई अगर इंक्वायरी कर सकता है तो सबके अगेंस्ट कर सकता है। इसलिए 2014 में ही सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया। तो ओवरऑल आर्टिकल 20 क्लॉज 1 का हवाला देके यहाँ पे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज थे जिनके अगेंस्ट केस 2003 से लेके 2014 के बीच में इंस्टीट्यूट हुआ या फिर उनके अगेंस्ट जो चार्जेस थे करप्शन के वो उस टाइम पीरियड में लगाए गए, उन्होंने बोला कि उस समय पे ओवरऑल कानून ये था कि आपको केंद्र की सरकार से परमिशन लेनी है केंद्र की सरकार के एम्प्लॉय के अगेंस्ट, हायर लेवल के एम्प्लॉय के अगेंस्ट इन्वेस्टिगेशन शुरू करने के लिए। तो जब तक आप वो नहीं करोगे तब तक आप मेरे को इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकते। सीबीआई को बोलते थे ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज। केस पहुंचा सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोल दिया कि भाई करप्शन सोसाइटी का एक क्राइम है, इसलिए सुब्रमण्यम स्वामी केस का जो जजमेंट है वो 2014 से ना मान के 2003 माना जाएगा। तो शुरुआत में पहले जो एडवांस डायरेक्टिव था उसको नलीफाई किया विनीत नारायण केस 1997 में सुप्रीम कोर्ट में, और बाद में 2014 में section six A of the Delhi special police establishment act जिसको 2003 में लाया गया था उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने नलीफाई कर दिया। मतलब करप्ट गवर्नमेंट सर्वेंट्स के लिए यहाँ पे प्रॉब्लम काफी बड़ी है। अब सीबीआई को चाहे नीचे के लेवल का स्तर का ऑफिसर हो चाहे ऊपर स्तर का ऑफिसर हो, केंद्र की सरकार में केस इनिशिएट नहीं हो सकता on the basis of Subramanian Swamy case 2014 judgement. ठीक है भाई, अगली न्यूज पे आ जाते हैं। अगली न्यूज है कि भैया ओवरऑल जब भी सरकार बदलती किसी राज्य में तो जो अगली पॉलिटिकल पार्टी होती है वो पुरानी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर इल्जाम वगैरह लगा के वेंडेटा निकालती है। कुछ इस प्रकार का वेंडेटा और हॉस्टिलिटी युवजना श्रमिका यूथ कांग्रेस पार्टी आंध्र प्रदेश और तेलुगु देशम पार्टी के बीच में देखने को मिल रही है। रिसेंटली आंध्र प्रदेश की जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट है, ठीक है ना, उन्होंने इल्जाम लगाया है Andhra Pradesh state skill development corporation की फंक्शनिंग के ऊपर, जो कि 2014 में हुई। तो इल्जाम काफी सीरियस है। ये बोला गया है कि जो प्रीवियस तेलुगु देशम पार्टी की सरकार थी उसने ओवरऑल स्किल डेवलपमेंट स्कीम के लिए एक पैसा रिलीज किया और ये पैसा unemployed youth of Andhra Pradesh के लिए था, लेकिन बाद में इस पैसे का एक बहुत बड़ा पोर्शन शेल कंपनीज को डाइवर्ट कर दिया गया फेक इनवॉइसेस के बेसिस पे, और जो पार्टनर्स भी यहाँ पे रोप इन किए गए थे इस पर्टिकुलर स्कीम में काम करने के लिए, स्किल डेवलपमेंट स्कीम में काम करने के लिए, उन्होंने अपना रिस्पेक्टिव शेयर यहाँ पे नहीं दिया। तो बेसिकली यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस लगाए जा रहे हैं। गवर्नमेंट की तरफ से जो पैसा रिलीज किया गया था स्किल डेवलपमेंट स्कीम के लिए, अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए, उस पैसे को कहीं और किसी और पर्पस के लिए डाइवर्ट किया गया। अब अपने आप में ये एक सीरियस करप्शन का इंजाम है, ऐसा करप्शन जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग भी कुछ हद तक इन्वॉल्व है, और इसलिए इन्वेस्टिगेशन के लिए यहाँ पे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आ गया है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने जो एफआईआर फाइल हुई है आंध्र प्रदेश की सीआईडी द्वारा दिसंबर 2021 में, उसके बेसिस पे कुछ इंडिविजुअल्स को अरेस्ट किया है, जिनके बारे में बोला गया कि हाँ भाई ये पुराने सरकार के साथ जुड़े हुए थे और उन्होंने इलीगली पैसा रिलीज किया, रिसीव किया। आंध्र प्रदेश की सीआईडी ने नेम किया है former chief minister N Chandrababu Naidu को भी एज प्राइम एक्यूज्ड, और इनका भी यहाँ पे अरेस्ट हो गया। इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग यहाँ पे पूरी कोशिश कर रही है कि चंद्रबाबू नायडू जी को जोड़ा जाए बाकी प्राइवेट बेनिफिशरीज के साथ जो कि इस गवर्नमेंट स्कीम में पैसा खा के बैठे हुए हैं। अब ओवरऑल जैसे जैसे ये केस इवॉल्व हो रहा है, समझ गए, चंद्रबाबू नायडू को प्राइम एक्यूज्ड बनाया गया, इससे एक सस्पिशन ये भी उठता है कि पॉलिटिकल वेंडेटा आ रहा है इन्वेस्टिगेशन में। पहले दोस्तों आपको याद होगा कि ओवरऑल आंध्र प्रदेश के अंदर जो आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट थी ना, वो पीछे पड़ी हुई थी किसके, आपका वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के और उनके पार्टी मेंबर्स के, चीफ मिनिस्टर के। तो उस समय पे वाईएसआर कांग्रेस पार्टी वाले बोलते थे कि चंद्रबाबू नायडू की जुडिशरी में बहुत अच्छी बनती, इसलिए मेरे अगेंस्ट केस चल रहे हैं। अब यहाँ पे चंद्रबाबू नायडू के अगेंस्ट केस चल गया है, ईडी यहाँ पे अरेस्ट वगैरह कर रही है। तो इससे एक चीज क्लियर होती है कि भाई कुछ ना कुछ इन सब केसेस का पॉलिटिकल वेंडेटा से लेना देना है। दोनों पार्टीज के बीच में इतनी ज्यादा एनिमोसिटी है कि एक दूसरे के वीक पॉइंट्स पे वार कर रहे हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि जहाँ पे पैसों की घपलेबाजी हुई है वहाँ इन्वेस्टिगेशन जरूरी है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन ऐसी नहीं होनी चाहिए कि ऐसा लगे कि हाँ भाई ओवरऑल एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से बदला सा निकाल रही है, समझ गए। तो अगर आपको करप्शन की प्रॉब्लम को टैकल करना है तो इस प्रकार से टैकल करिए कि वो गवर्नेंस की प्रॉब्लम है, ना कि इस प्रकार से कि आप इलेक्टोरल या फिर इलेक्शन वेंडेटा निकाल रहे हो। इससे क्या है कि लोगों का जो भरोसा होता है ना एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, वो हटता है। अगली न्यूज पर आ जाते हैं। Spotlighting another border point, rogue channel. क्या हुआ, यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह साहब हरामी नाला विजिट करने गए और इसके अलावा जो बॉर्डर ऑब्जर्वेशन पोस्ट है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की, उसको भी उन्होंने ऑब्जर्व किया। सर क्रीक एरिया कच्छ गुजरात की यहाँ पे बात हो रही है, इंडिया पाकिस्तान इंटरनेशनल बॉर्डर पे। इसको रोग या फिर ट्रैकरस चैनल भी बोला जाता है, हरामी नाला बोला जाता है। ये one of the inhospitable border है पूरी दुनिया में। रीजन भी यहाँ पे प्रॉपर जमीन है नहीं और लो टाइड के समय पे भी अच्छा खासा पानी यहाँ पे होता है और पानी टाइड्स के फॉर्म में पाकिस्तान की तरफ से बढ़ के इंडिया की तरफ आता है। तो ओवरऑल हमारे जो यहाँ पे जवान है वो पैर पे पेट्रोलिंग नहीं कर सकते, उनको प्रॉपर बोट्स चाहिए, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। और इस पर्टिकुलर हरामी नाला में बहुत सारी क्रॉस बॉर्डर मिसचीफ और एक्सप्लॉयटेशन बाय इन्फिल्ट्रेटर्स ये सब देखने को मिला है। तो मीडिया क्लिप्स ने शो किया कि होम मिनिस्टर साहब बॉर्डर ऑब्जर्वेशन पोस्ट 1170 पे गए, उन्होंने सिचुएशन का स्टॉक टेक किया और उन्होंने ये बोला कि अब जो इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे सेटअप किया गया है दैट इज डेफिनेटली इम्प्रेग्नेबल, मतलब अब पाकिस्तान के लिए अपने टेररिस्ट को इस पर्टिकुलर बॉर्डर पोस्ट को पार करके भेजना बहुत मुश्किल होगा। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो रोक के मैं आपको मेंटरशिप प्रोग्राम के बारे में बताना चाहूंगा। दोस्तों मेंटरशिप प्रोग्राम नवंबर 2024 तक वैलिड है, इसके आगे मैं बढ़ा सकता हूँ। मेंटरशिप प्रोग्राम में डेली के बेसिस पे एक दो तीन जैसे जैसे वीडियोस बनती जाती है मैं वीडियोस आपके लिए डालता जाता हूँ। ओवरऑल एक समय ऐसा आएगा कि हो सकता है चार पांच वीडियोस भी एक दिन में इस मेंटरशिप प्रोग्राम में पढ़ रही हूँ। तो आप चाहें तो इस पर्टिकुलर मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, काफी इफेक्टिव है यह आपकी तैयारी के लिए। इसमें बहुत सारे छोटी छोटी सीरीज भी हैं, जैसे कि ethics through examples and formulas. हो सकता है मैं एनसीईआरटी की वीडियोस भी इस पर्टिकुलर मेंटरशिप प्रोग्राम में डालूं, तो आप चाहो तो इस मेंटरशिप प्रोग्राम को ऑप्ट कर सकते हो। इसके साथ साथ ethics through examples and formulas का जो सीरीज है वो भी अलग से कोर्स के फॉर्म में लॉन्च हो गई है। वैसे तो ethics through examples and formulas mentorship program में जुड़ी हुई है, बट आप चाहें तो उसको अलग से भी टेकअप कर सकते हैं। मेरी website W W W dot Harshit Dwivedi dot com पे या फिर मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education जो कि एंड्रॉइड आईओएस दोनों पे अवेलेबल है, वहां पे आप इस पर्टिकुलर मेंटरशिप प्रोग्राम को रेफर कर सकते हैं। चलिए भाई, बीएसएफ की रिलीज के हिसाब से, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की रिलीज के हिसाब से होम मिनिस्टर साहब ने फाउंडेशन स्टोन रखा मूरिंग प्लेस का कोटेश्वर कच्छ में।
मूरिंग यहाँ पे मतलब बोट्स वगैरह को टाई किया जाता है पानी वगैरह के इलाके में। ठीक है भाई, यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया है Chidiya Mad B R Bet link road and OP tower in Harami Nala area. Mister Amit Shah साहब ने इनॉग्रेट किया यहाँ पे साढ़े नौ मीटर ऊँचा एक ऑब्जर्वेशन पोस्ट टावर, जिसमें हाई रेजोल्यूशन के पैन टिल्ट जूम कैमरास लगाए गए हैं ताकि इंटेलिजेंस गैदरिंग कैपेबिलिटीज को एसेस किया जा सके, बढ़ाया जा सके। तो बेसिकली आप देख सकते हो कि बॉर्डर पोस्ट 1164 में, जो कि बॉर्डर पोस्ट 1170 के थोड़ा नॉर्थ में है, तो वर्टिकल लाइन के ऊपर पड़ता ही है इंटरनेशनल बाउंड्री के, और यहाँ पे तीन करोड़ के खर्चे पे एक नया टावर लगाया गया है। और जैसा टावर यहाँ पे बॉर्डर पोस्ट 1164 में लगाया गया है, ऐसा ही टावर 1165, 1166 और 1169 पे भी लगाया जाएगा क्रीक एरिया में। इससे क्या है, कंटिन्यूअस कैमरा फीड मिलेगी, कंटिन्यूअस सर्वेलेंस होगी ओपन स्ट्रेच ऑफ वाटर में जितने भी मड फ्लैट्स हैं हरामी नाला के आसपास। टोटल इन सारे इनिशिएटिव्स का खर्चा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग का तीन सौ इकसठ दशमलव पैंतीस करोड़ है। प्राइम मिनिस्टर जी का जो विजन है सिक्योर बॉर्डर का, इसके तहत ये पूरा का पूरा पैसा खत्म किया जाएगा। जो मूरिंग प्लेस प्रोजेक्ट है इसमें बजट है दो सौ सत्तावन करोड़ का। तो यहाँ पे बर्थिंग, रिपेयर्स, मेंटेनेंस बड़े वेसल्स को, फ्लोटिंग बीओपीज को, चूंकि देखिए बहुत सारे यहाँ पे जो बॉर्डर ऑपरेशन पोस्ट है ना बीएसएफ की, ये फ्लोटिंग है, मतलब वो पानी में है, लैंड में नहीं है। बॉर्डर ऑपरेटिंग पोस्ट अगर आप ओवरऑल देखोगे, you know, बहुत सी जगहों पे ज्यादातर हम लोग एज्यूम करते हैं कि वो लैंड पे है, लेकिन यहाँ पे जो बॉर्डर ऑपरेटिंग पोस्ट है वो पानी में है। और सबसे खास बात दोस्तों ये कि इसकी बहुत सारी रेडली इमेजेस अवेलेबल नहीं है ऑनलाइन, और जरूरी भी है चूंकि ये क्लासिफाइड और हाईली सेंसिटिव इलाका है। मैंने थोड़ी ऑनलाइन इमेजेस ढूंढने की कोशिश की बट बहुत ज्यादा एविडेंट नहीं है और मैं उनकी ऑथेंटिसिटी को चेक नहीं कर पाया, इसलिए मैंने यहाँ पे उन इमेजेस को रखा नहीं। तो सर क्रीक एरिया में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की कैपेबिलिटी को एसेस करने के लिए बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर एवेन्यूज यहाँ पे अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, जिसमें लाइव कैमरा फीड, बड़े-बड़े टावर्स, उसके साथ-साथ यहाँ पे बड़े-बड़े वेसल्स अवेलेबल करवाना हमारे जवानों को, ताकि वो लगातार इस पर्टिकुलर इलाके में पेट्रोलिंग करते रहें। हरामी नाला एक नेचुरल वाटर बॉडी है, 25 किलोमीटर लंबी और पानी यहाँ पे वेस्ट से ईस्ट की तरफ फ्लो करता है, समझ गए। यहाँ पे वास्ट मार्शी मड फ्लैट्स हैं, हाई टाइड्स के समय पे जो पानी है ओवरऑल पाकिस्तान से इंडिया की तरफ आता है। 22 किलोमीटर इस चैनल का इंडिया के अंदर आता है, वर्टिकल लाइन इंटरनेशनल बॉर्डर को मार्क करती है यहाँ पे इंडिया पाकिस्तान के बीच में। इस वाटर बॉडी के कुछ यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जो टाइडल वाटर्स हैं वो पाकिस्तानी साइड से इंडिया की तरफ आते थे और पाकिस्तान ने अपनी तरफ बना रखा है चीनी बांध। चीनी बांध मतलब चाइना बंड, मतलब वहां पे ओवरऑल टाइडल इनग्रेस ऑफ पानी से बचने के लिए चाइना की मदद से एक बंद बना रखा है पाकिस्तान ने, लेकिन पानी नेचुरली चाइना की साइड से बह के, सॉरी पाकिस्तान की साइड से बह के इंडिया के अंदर आता है। अब पहले क्या होता था कि जो पाकिस्तान के फिशरमैन थे वो ओवरऑल इस टाइड के पानी में फिशिंग करने के लिए उतरते थे। ये जो हरामी नाला है ये फिशिंग में बहुत रिच है।
यहाँ पे प्रॉन्स फिशिंग बड़ी जबरदस्त तरीके से होती है, फॉर्मिडेबल मार्शी टेरेन है, तो लो टाइड में भी आप यहाँ पे फुट से नहीं पहुँच सकते, आपको बोट की जरूरत है। तो कई बार क्या होता था कि पाकिस्तानी बोट्स फिशिंग के बहाने ओवरऑल बहुत हद तक इंडिया के साइड में थोड़ा घुस आते थे और उनके थ्रू ही यहाँ पे इनग्रेशन और इंक्रोचमेंट होने लगता था। बहुत सारे टेररिस्ट इंडियन साइड की तरफ घुसने की कोशिश करते थे। लेकिन अब जिस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर और जिस प्रकार की पेट्रोलिंग फैसिलिटीज हमारी फोर्सेस को प्रोवाइड की गई हैं, क्योंकि पहले हमारी फोर्सेस के पास इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी थी, प्रॉपर तरीके से पेट्रोलिंग एवेन्यूज हमारी फोर्सेस के पास अवेलेबल नहीं थे, जो अब यहाँ पे अवेलेबल करवा दिए गए हैं। तो अब स्मॉल पेट्रोल बोट्स को लॉन्च करके चैनल के अलग-अलग इलाकों में समय-समय पे पेट्रोलिंग करके ऑलमोस्ट इस पर्टिकुलर इलाके से जो रोग इन्फिल्ट्रेशन होता है इंडिया के अंदर, इसको ब्लॉक करने का इंतजाम इंडिया ने कर लिया। ठीक है, ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं। एक modern composite border operating post 1175 यहाँ पे 2016 में बनाया गया था, 1170 2022 में बनाया गया। बहुत सारे एम्बैंकमेंट्स, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए गए हैं इस पर्टिकुलर वर्टिकल लाइन के पास, जो कि इंटरनेशनल बॉर्डर को मार्क करती है इंडिया पाकिस्तान के बीच में। समझ गए भाई? तो ये सब चीजें ओवरऑल यहाँ पे हैं। तो होम मिनिस्टर साहब यहाँ पे गए और ओवरऑल प्रॉब्लम को उन्होंने समझा और तेजी से यहाँ पे काम शुरू हुआ। अच्छा, थोड़ी बहुत यहाँ पे पॉलिटिकल तारीफ भी हो रही है, जैसे कि ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि जब नरेंद्र मोदी जी चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, तब भी वो बहुत सारी बीएसएफ पोस्ट में गए थे और जब उनको पता चला कि बीएसएफ पोस्ट में पानी की कमी है तो उन्होंने इस बात को इंश्योर कराया कि पाइप नर्मदा वाटर यहाँ तक पहुंचे। और इस समय पे भी मोदी जी प्रॉपर तरीके से हमारे बॉर्डर वगैरह के इलाकों में सेफ्टी मेजर्स लगवा रहे हैं। तो थोड़ा पॉलिटिकल जरूर लगेगा आपको ये पॉइंट, लेकिन डेफिनेटली ये बात सही है दोस्तों, हमारे बॉर्डर इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग जिस स्पीड से इस करंट रिजीम में हुई है, उस स्पीड से पहले कभी नहीं हुई, फिर चाहे वो सरक्रीक का इलाका हो, फिर चाहे वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल हो चाइना के साथ, और फिर चाहे वो लाइन ऑफ कंट्रोल हो पाकिस्तान के साथ। मेंटरशिप कोर्स के दौरान बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ। करंट अफेयर्स एनालिसिस में आ जाते हैं। जो पहला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स एनालिसिस में वो है climate phenomena and food security. भाई देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है। डिसरप्टिव वेदर और क्लाइमेट फिनोमिना पूरी दुनिया में देखने को मिलते हैं और इंडिया में भी देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते हमारे प्रेसिपिटेशन सिस्टम में बहुत सी कॉम्प्लेक्सिटी नजर आती है। हमें अपना प्रेसिपिटेशन सिस्टम प्रिडिक्टेबल नहीं रखता है, कभी भी कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। अब वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ने नॉर्थ इंडिया में काफी तबाही मचाई। कैस्पियन सी, ब्लैक सी से पानी उठा के लेके आए और इन्होंने नॉर्दर्न इंडिया में विंटर और स्प्रिंग में बरसा दिया। अब भाई बात यहाँ पे ये है कि ये पर्टिकुलर जो वेस्टर्न डिफरेंस डिस्टर्बेंस है ना, वो ज्यादा से ज्यादा जनवरी फरवरी मार्च तक चलता था। अब तो वो गर्मियों में एक्सटेंड कर रहा है और गर्मियों में ओवरऑल पानी बरसा रहा है। और एक तो ये प्रॉब्लम है कि जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है वो south east sorry south west monsoon के आउट मतलब अप्रोच को रोक रहा है, क्योंकि अगर ऑलरेडी इंडियन सब कॉन्टिनेंट के नॉर्दर्न पोर्शंस के ऊपर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एग्जिस्ट करता है तो जो साउथ वेस्ट मानसून आ रहा है ना, वो ओवरऑल प्रॉपर तरीके से इस वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते इंडिया में बारिश नहीं करवा पाएगा। तो एक तो प्रॉब्लम ये है कि ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिस समय तक रहता था नॉर्मली इंडिया के ऊपर, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर, उससे ज्यादा समय के लिए रह रहा है। उसके चलते एक तो इरेटिक रेनफॉल ही कंडक्ट कर रहा है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, कभी भी अपने हिसाब से रेनफॉल होती है, जब होती है तो तबाही मच जाती है। वाइड स्प्रेड डिस्ट्रक्शन देखने को मिला, इंफ्रास्ट्रक्चर का लॉस ऑफ लाइफ देखने को मिला जब लैंडस्लाइड्स और फ्लडिंग देखने को मिली वेस्टर्न हिमालयाज में और नॉर्दर्न इंडिया में, जिसके चलते इस बात को फिर से क्वेश्चन किया गया कि जो भी ये आपके डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स चलाए जा रहे हैं माउंटेन्स में, फ्लड प्लेन्स में, ये चल पाएंगे कि नहीं चल पाएंगे, क्योंकि 5 जुलाई से लेकर 20 जुलाई के बीच में 2124 से लेकर 7362 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका अफेक्टेड था इन वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस वाली बारिश के चलते 25 लाख से ज्यादा लोग यहाँ पे अफेक्ट हुए। तो ये जो क्लाइमेट लिंक्ड वार्निंग है ना, ये विंटर प्रेसिपिटेशन को कमजोर करेगी, ठीक है ना। तो ये जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज हैं ये कमजोर होंगे क्लाइमेट लिंक्ड वार्निंग के चलते, इनसे जो बारिश होती थी वो कम होगी, बट ओवरऑल कम होगी। जो इंडिविजुअल एपिसोड्स होते हैं जहां पे बहुत कम समय में बहुत सारा पानी बरस जाता है, ये एरेटिक तरीके से बढ़ रही है। जी हाँ, ये प्रॉब्लमेटिक फैक्टर है। पानी अगर थोड़ा थोड़ा करके किसी की जगह पे बदले तो सुहावना लगता है, वो एग्रीकल्चर के लिए भी अच्छा होता है। लेकिन ओवरऑल इरेटिक वेदर पैटर्न्स के चलते, ग्लोबल वार्मिंग के चलते हवा की मॉइस्चर को पकड़ने की कैपेबिलिटी बढ़ती जाए, जिसके चलते थोड़ी थोड़ी जो बारिश होती थी वो एकदम से एक समय पे बरसने वाला काम हो जाए तो वो तबाही मचाती है, इकोलॉजिकल डिजास्टर मचाती है, ठीक है ना। फिर यहाँ पे एल नीनो की बात की जा रही है। El Nino basically El Nino southern oscillation का एक हिस्सा है, जहां पे ईस्टर्न और सेंट्रल ट्रॉपिकल पैसिफिक ओशन में ओवरऑल कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं टेम्परेचर के, जिसके चलते वेदर पैटर्न्स रिवर्स हो जाते हैं और इंडिया के ऊपर साउथ वेस्ट मानसून का जो इनग्रेस है वो कमजोर पड़ जाता है। अगर आप एल नीनो के बारे में जानना चाहते हैं तो एल नीनो मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, मैंने बहुत ही अच्छी एनिमेटेड वीडियो अपने यूट्यूब चैनल में इससे रिलेटेड अपलोड किया, आप वहां पे देख के काफी कुछ सीख सकते हैं। तो भाई देखिए, हमें यह पता है कि एल नीनो इंडिया के ऊपर एक निगेटिव इंपैक्ट डालता है when it comes to south west monsoon, लेकिन हर बार ये निगेटिव इंपैक्ट नहीं डालता और इंपैक्ट अलग अलग जगहों पे अलग अलग होता है। कई बार एल नीनो के निगेटिव इंपैक्ट को जो पॉजिटिव फेज होता है इंडियन ओशन डाइपोल का, वो कंपनसेट कर देता है। तो डायनामिक रिग्रेशन मॉडल के बेसिस पे पता चलता है कि भाई पैंसठ परसेंट जो inter annual variability south west monsoon से रिलेटेड बारिश में देखने को मिली इंडिया के अंदर, वो एनसो और आईओडी, एल नीनो साउदर्न ऑसिलेशन और इंडियन ओशन डाइपोल के कंबाइंड इफेक्ट्स की वजह से। फिर आगे बात की जाए एग्रीकल्चर की। देखिए एग्रीकल्चर इंडिया के अंदर दो प्रकार के पानी पे डिपेंड करता है। एक तो है ग्रीन वाटर जो कि रेन फेड सॉइल मॉइस्चर है, which is tapped by food and cash crops eventually transforming into the atmosphere. तो basically green water rain fed soil moisture है।
ठीक है ना भाई? तो पानी बरसा और पानी से सॉइल में मॉइस्चर बढ़ा। तो ये जो पानी है जो कि सॉइल में एग्जिस्ट करता है और हमारी प्लांट्स वगैरह में एग्जिस्ट करता है, जो कि ट्रांसपायर करके एटमॉस्फेयर में चला जाता है, इसको आप ग्रीन वाटर बोलते हो। एक होता है ब्लू वाटर। ब्लू वाटर वो पानी है जो कि रिवर्स, लेक्स, रिजर्वायर्स और ग्राउंड वाटर में एग्जिस्ट करता है। ज़्यादातर आप ब्लू वाटर को ही इस्तेमाल करते हो इरिगेशन के लिए, या फिर इंडस्ट्रियल वाटर सप्लाई के लिए, या फिर माउंटेन्स के इकोलॉजिकल फ्लोज के लिए जिससे नदियाँ वगैरह बनती हैं। तो जो एल नीनो और दूसरा क्लाइमेट फिनोमिना है ना, ये रेन फेड एग्रीकल्चर को अफेक्ट करता है बहुत सारे तरीकों से। ये एल नीनो और क्लाइमेट फिनोमिना ओवरऑल रेन्स के स्टार्ट को डिले करता है, सोइंग पैटर्न्स को अफेक्ट करता है, नेगेटिवली प्लांट ग्रोथ को इंपैक्ट करता है, सॉइल मॉइस्चर को इंपैक्ट करता है। कई बार डैम्स में, रिजर्वायर्स में, इरिगेशन सिस्टम्स में सरकारें पैसा इन्वेस्ट करती हैं, लेकिन उसके बाद भी अगर आप देखोगे तो इंडिया के अंदर एग्रीकल्चर ग्रीन वाटर पे ज्यादा डिपेंडेंट है, रेन फेड वाटर पे ज्यादा डिपेंडेंट है, ना कि ब्लू वाटर पे। ब्लू वाटर मतलब लेक्स, रिवर्स, ग्राउंड वाटर। और ब्लू वाटर को कहीं ना कहीं निगेटिव तरीके से इस्तेमाल किया गया, अनसस्टेनेबली एक्सप्लॉइट किया गया ग्राउंड वाटर का खींचना पंजाब हरियाणा में, जिसके चलते ब्लू वाटर की कमी भी हो रही है। इंडिया में जो हम लोग डेली डाइट खाते हैं ना, कुकिंग ऑयल से लेकर डाइवर्स फूड, इसको उगाने में टोटल 3268 लीटर पानी लगता है per day per person on an average. इसमें से 75% फुटप्रिंट ग्रीन वाटर का है। मतलब इंडिया का एग्रीकल्चर अभी भी बहुत हद तक रेन फेड है, ग्रीन सोर्सेस पे डिपेंड कर रहा है, ना कि ब्लू सोर्सेस पे। इरिगेटेड एरियाज की बात की जाए तो बहुत सारे डोमिनेंट क्रॉप्स को ग्रीन वाटर की जरूरत है अलग अलग एक्सटेंट तक। जैसे खरीफ सीजन में बात की जाए तो जो राइस पैडी आता है आपका इरिगेशन यूजर्स के लिए, वो ग्रीन वाटर को इस्तेमाल करता है 35% तक। बहुत सारी स्टेपल क्रॉप्स हैं, तूर दाल, सोयाबीन, ग्राउंडनट, मेज, ये सब रिलाई करती हैं ग्रीन वाटर के ऊपर। 2015-16 एल नीनो ईयर में जो सोयाबीन प्रोडक्शन हुआ था इंडिया के अंदर, 2013 से लेकर 2022 की कैटेगरी में 28% कम हुआ। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे कम क्यों हुआ? क्योंकि ग्रीन वाटर पानी कम बरसा। तो यहाँ पे ग्रीन वाटर पानी बरसने वाला पानी है और ब्लू वाटर जो आपके लेक्स, ग्राउंड वाटर वगैरह में एग्जिस्ट करता है। तो अभी भी जो हमारा एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है इंडिया के अंदर, वो बहुत हद तक ग्रीन वाटर पे डिपेंडेंट है। तो ऑब्वियस सी बात है वो बहुत हद तक वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस पे और एल नीनो पे डिपेंडेंट है। एल नीनो ज्यादा स्ट्रांग हो गया, निगेटिव हो गया इंडियन ओशन का डाइपोल, तो उसके चलते पानी कम बरसेगा, ग्रीन वाटर की अवेलेबिलिटी कम होगी, हमारा एग्रीकल्चर नुकसान में जाएगा। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। और ग्रीन वाटर की देखिए अवेलेबिलिटी भी हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग क्वांटम में है और मानसून में उसको एसेस कर पाना भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। कई बार क्या होता है कि जो किसान होते हैं वो गलत समय पे फलों फसलों की खेती कर देते हैं, उसका फिर हार्वेस्टिंग गलत समय पे होता है, जिससे ओवरऑल जो आउटपुट निकल के आ रहा है एग्रीकल्चरल क्रॉप्स का वो गड़बड़ा जाता है। स्टडीज ने फाउंड किया है कि जो 43% हैवी रेनफॉल इवेंट्स है ना नॉर्थ ईस्ट मानसून के, जैसे कि 2015 के चेन्नई फ्लड्स आए थे जिनसे वाइड स्प्रेड डिवास्टेशन हुआ था, इस समय पे एल नीनो आया हुआ था। सेंट्रल इंडियन हाईलैंड की 36 डिस्ट्रिक्ट, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र वगैरह की, वहाँ पे क्लाइमेट चेंज हॉटस्पॉट्स देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि वाटर, फूड और इकोलॉजिकल सिक्योरिटी हिली हुई है। 17 अर्बन सेंटर्स हैं ये जहाँ पे 1 लाख से ज्यादा की आबादी है, समझिए।
Five of ten major river basin India के वहीं पे जो बेसिन प्रेसिपिटेशन है, यहाँ पे बारिश 699 mm से 1380 mm में होती है। ऑन एन एवरेज 987 mm का पानी यहाँ पे बरसता नजर आता है। तो बेसिकली कुल क्या बताया जा रहा है, बताया ये जा रहा है कि इन सब इलाकों में पानी की कमी क्यों हो रही है, क्योंकि ग्रीन वाटर की कमी यहाँ पे देखने को मिल रही है। जो रीजन है वो सिग्निफिकेंट और पेरेनियल वाटर स्ट्रेस से गुजरता है, समझ गए। तो बेसिकली यहाँ पे जो भी इरिगेशन हो रहा है ज्यादातर ब्लू वाटर से हो रहा है और ग्रीन वाटर की वजह से जो अवेलेबिलिटी है पानी की वो कम हो रही है। 1950 से ओवरऑल मानसून प्रेसिपिटेशन घटता जा रहा है, इसका मतलब ये है कि ग्रीन वाटर की अवेलेबिलिटी कम होती जा रही है। इंक्रीज्ड फ्रीक्वेंसी हो रही है इंटेंस रेन्स इवेंट्स की, वार्मिंग ऑफ द सीज के चलते, ग्लोबल वार्मिंग के चलते। देखिए पहले क्या होता था कि लैंड जल्दी गर्म होता था, जल्दी ठंडा होता था, तो अभी भी ऐसा ही है। अब लैंड मान लीजिए कि कंपेरेटिवली कूल है और समुंदर कंपेरेटिवली ज्यादा गर्म है, समुंदर की स्पेसिफिसिटी, पानी की स्पेसिफिक हीट ज्यादा होती है, इसलिए समुंदर जल्द देर से गर्म होता है, देर से ठंडा होता है। अब ग्लोबल वार्मिंग के चलते समुंदर ज्यादा गर्म हो जाता है। ओवरऑल समुंदर के ज्यादा गर्म हो जाने के चलते भी आप कह लो कि जो रेन इवेंट्स नॉर्मल टाइम में जो प्रेसिपिटेशन की इंटेंसिटी होती थी उतनी नहीं है, अब एकदम इंटेंस है। क्योंकि बात यह है दोस्तों, हवा गर्म है, ग्लोबल वार्मिंग के चलते हवा गर्म है। अब जैसे जैसे हवा का टेम्परेचर बढ़ेगा उसको उसकी वाटर की होल्ड करने की कैपेसिटी बढ़ेगी। तो अगर उसकी वाटर की होल्ड करने की कैपेसिटी बढ़ेगी तो जल्दी बारिश नहीं होगी, जल्दी प्रेसिपिटेशन नहीं होगी, और जब प्रेसिपिटेशन होगा तब इंटेंस होगा। उसको आप एडवांस में अगर एसेस नहीं कर पाए और किसी अर्बन सेंटर के ऊपर वो पानी बरस गया, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट मानसून के चलते चेन्नई में बरसा था दो हज़ार ये पंद्रह के लगभग की बात है, और पूरी बाढ़ आ गई थी चेन्नई जैसे शहर में, तो इसके आफ्टर इफेक्ट्स और कंसिक्वेंसेस कितने डेंजरस हो सकते हैं वो टाइम एंड अगेन हमें अलग-अलग जगह में जब इस प्रकार के फ्लड्स आते हैं देखने को मिल ही जाता है। ठीक है भाई, आगे चलते हैं। G seven saved by G twenty by agreeing to declaration German envoy. देखिए G seven countries were able to save the G twenty from an early demise by agreeing to draft declaration. German ambassador Philipp Ackermann ने ट्यूसडे को यह बोला, बहुत सारी कंट्रीज के स्टेटमेंट्स को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, इंक्लूडिंग यूक्रेन के स्टेटमेंट को। यूक्रेन क्या बोल रहा था कि जी ट्वेंटी के एरेना में यूक्रेनियन वॉर के कॉज को इन जी सेवन कंट्रीज ने छोड़ दिया। यहाँ पे जर्मन एम्बेसडर ने साफ-साफ बोला, मिस्टर एकरमैन साहब ने, कि भाई दिल्ली डिक्लेरेशन से जर्मनी ह्यूजली सेटिस्फाइड है। इन्होंने श्रेय दिया है स्किल्ड इंडियन नेगोशिएटर्स को, और ओवरऑल जो joint proposal Indonesia, India, Brazil और साउथ अफ्रीका द्वारा प्रेजेंट किया गया एट द लास्ट मोमेंट कि भाई इसको एक्सेप्ट करना है कर लो, अगर नहीं एक्सेप्ट करना चाहते हो तो बाकी कंट्रीज के जी ट्वेंटी शेरपा से बोला कि तुम प्रधानमंत्री मोदी जी से बात कर लो। तो बेसिकली यहाँ पे कंबाइंड एफर्ट था इंडियन नेगोशिएटर्स का, और जो चार कंट्रीज जो एक लाइन से यहाँ पे लीडरशिप कर रही है, जैसे कि इंडोनेशिया पिछले साल था, इंडिया इस साल था, अगले साल ब्राजील है, उसके साथ साथ साउथ अफ्रीका है, तो ये चार कंट्रीज ने मिलके यहाँ पे ओवरऑल एक पैराग्राफ तैयार किया जी ट्वेंटी का, जिसको यहाँ पे एक्सेप्ट किया गया। क्योंकि अगर दिल्ली के अंदर आउटकम स्टेटमेंट को अडॉप्ट नहीं किया जाता तो ब्राजील के लिए ओवरऑल इस आउटकम स्टेटमेंट को एक्सेप्ट करवा पाना, ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करवा पाना बहुत मुश्किल हो जाता। तो कुल मिला के जी ट्वेंटी एक डेड ऑर्गेनाइजेशन हो जाता अगर इस बार आउटकम स्टेटमेंट साइन ना होता तो।
हालाँकि जर्मन एनवॉय ये भी बोल रहे हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज का जो स्टैंड है यूक्रेन वॉर को लेके ये अभी भी बदला नहीं है। हम रशिया को क्रिटिसाइज करते हैं यूक्रेन वॉर को लेके, बट कहीं ना कहीं जी ट्वेंटी की रेलेवेंस को भी हमें जिंदा रखना है। अगर जी ट्वेंटी जैसे प्लेटफॉर्म्स में हम अपनी छोटी छोटी पेटी पॉलिटिक्स करके एक आउटकम स्टेटमेंट नहीं आने देंगे तो हमारे पास जो भी चैनल्स हैं निगोसिएशंस के उनको हम कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। तो ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। आगे आ जाते हैं, Russian company set to cease offering discounts on fertiliser supplies to India. इसमें ज्यादा कुछ खास है नहीं। रशियन कंपनीज ने जब दुनिया भर में फर्टिलाइजर के दाम घटे हुए थे और रशिया के ऊपर दुनिया भर के सैंक्शंस लगे हुए थे, तो रशियन कंपनीज ने डाई अमोनियम फॉस्फेट को इंडिया को बेचा बहुत हैवी डिस्काउंट पे। इनफैक्ट अगर आप देखो तो पर टन 80 डॉलर तक का डिस्काउंट भी दिया था रशियन कंपनीज ने उस समय पे, लेकिन आज की डेट में रशियन कंपनीज इंडिया को पांच डॉलर तक का भी डिस्काउंट नहीं दे रही। उसकी वजह क्या है? वजह ये इंटरनेशनल मार्केट में फर्टिलाइजर की कमी। चाइना जैसी कंट्रीज बड़े स्केल पे दुनिया भर में फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट करती है। चाइना ने भी अपने एक्सपोर्ट को फर्टिलाइजर को थोड़ा कम कर दिया है। इंटरनेशनल मार्केट में फर्टिलाइजर की कमी है, जिसके चलते रशिया को बाकी बायर्स मिल रहे हैं अच्छे दाम पे, तो सस्ते दाम पे इंडिया को क्यों बेचेंगे? तो इसके चलते सस्ते दाम पे जो रशियन फर्टिलाइजर इंडिया को मिल रहा था वो अभी के लिए थोड़ा रुक गया है। इंडियन फर्टिलाइजर जो इंपोर्ट है रशिया से वो तीन गुना हो चुके थे, 4.35 मिलियन आप कह लो टन्स पे पहुंच चुके थे। ओके, और अब कहीं ना कहीं ओवरऑल ये जो रशियन फर्टिलाइजर्स इंपोर्ट है इसको इंडिया कम करेगा। ऑब्वियस सी बात है, कम इसलिए करेगा, रीजन बीइंग रशिया अब हमें उतना बड़ा डिस्काउंट नहीं दे रहा है। रशिया ने बाकी कंट्रीज का मार्केट तोड़ दिया था। हम बड़े स्केल पे चाइना पे, इजिप्ट से, जॉर्डन से, यूनाइटेड अरब एमिरेट से फर्टिलाइजर्स खरीद रहे थे, लेकिन वो रुक गए थे जब रशियन फर्टिलाइजर्स हमको हैवीली डिस्काउंटेड प्राइसेस पे मिलने लगे थे। जुलाई में देखो तो ग्लोबल सप्लायर्स 300 डॉलर पर ton on a CFR cost freight ratio basis पे यूरिया बेच रहे, सॉरी फर्टिलाइजर बेच रहे थे, ठीक है ना, लेकिन अब 400 डॉलर पे बेच रहे हैं। इनफैक्ट डैप के प्राइसेस जुलाई में 440 डॉलर पर टन थे। तो बेसिकली अगर आप देखो तो यूरिया 300 डॉलर पर टन पे बिक रहा था जुलाई में, अब 400 डॉलर पर टन पे बिक रहा है। तो मतलब अब फर्टिलाइजर के दाम बढ़ गए हैं इंटरनेशनल मार्केट में कमी होने के चलते। तो ऑब्वियस सी बात है, किसी भी चीज के दाम डिमांड सप्लाई पे डिपेंड करते हैं, और डिमांड सप्लाई ऑब्वियस सी बात है, फर्टिलाइजर की सप्लाई इंटरनेशनल मार्केट में ज्यादा है, डिमांड कम है, तो दाम घट जाएंगे। तो दाम घटने के चलते रशियन डिस्काउंट भी जो इंडियन फर्टिलाइजर इंपोर्ट्स में मिल रहा था वो भी कम हो गया। तो यहाँ पे आज इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज थी, इसलिए सारी डिस्कस कर ली है दोस्तों। आधे घंटे में ऑलमोस्ट लेक्चर खत्म कर गया हूँ। आशा है कि आपको लेक्चर पसंद आया होगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको यहाँ पे सीखने को मिलेंगी। Thank you for watching friends, ध्यान रखिए, पढ़ते लिखते रहिए।